हेलो फ्रेंड्स, आज हम चैप्टर वन पूर्णांक की प्रश्नावली 1.3 का फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित गुणनफलों को ज्ञात कीजिए। हमने इनके जो है गुणनफल ज्ञात करने हैं, ठीक है। तो पहला पार्ट क्या है हमारे पास, थ्री मल्टीप्लाई माइनस वन, मतलब तीन को जो है माइनस वन से क्या करना है, गुणा करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, तीन को एक से गुणा कर लेंगे। तीन को एक से गुणा करा क्या आएगा, तीन। हम कोई भी संख्या उसको एक से गुणा करते हैं तो हमें वही संख्या वापस मिलती है। तो तीन एकम तीन, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस का निशान है और यहाँ क्या है, माइनस का। प्लस को माइनस से गुणा करते क्या आता है, माइनस। तो हमारा आंसर आ गया माइनस तीन। अब यहाँ क्या है, माइनस एक गुणा दो सौ पच्चीस। पहले दो सौ पच्चीस मतलब पहले एक को जो है दो सौ पच्चीस से गुणा कर लीजिए तो क्या आएगा, दो सौ पच्चीस ही आएगा। किसी भी संख्या को हम एक से गुणा करते तो हमें वही संख्या मिलती है ना। तो हमने एक से गुणा करा 225 को तो क्या आ गया 225। अब यहाँ क्या है माइनस और यहाँ क्या है प्लस, इसके सा, साथ कोई निशानी है तो मतलब ये प्लस का ही है। माइनस को प्लस से गुणा करेंगे क्या आएगा, माइनस। माइनस को प्लस से गुणा करते हैं, माइनस प्लस क्या होता है, माइनस। तो ये माइनस दो सौ पच्चीस आंसर हो गया हमारा। फिर क्या है, माइनस इक्कीस को गुणा करना है हमने माइनस तीस से, तो पहले इक्कीस को जो है तीस से गुणा कर लीजिए, ठीक है। अब इक्कीस को तीस से गुणा करना है तो पहले अभी ये जीरो रहने दीजिए, पहले तीन को करिए इक्कीस से गुणा। तीन को इक्कीस से गुणा करेंगे, तीन एकम तीन, ठीक है, फिर तीन दूनी छः। अब ये जीरो लिख लीजिए। अब यहाँ क्या है माइनस और यहाँ भी क्या है माइनस को जब माइनस को माइनस गुणा करते हैं तो हमारे पास क्या आता है प्लस, तो माइनस को माइनस से गुणा किया तो हमारे पास क्या आ गया प्लस का 630 आंसर। अब डी पार्ट देखिए क्या है, माइनस तीन सौ सोलह को गुणा करना है माइनस एक से, तो तीन सौ सोलह को एक से गुणा कर लीजिए पहले, तीन सौ सोलह को एक से गुणा करेंगे क्या आएगा, तीन सौ सोलह आएगा, ठीक है। और यहाँ क्या है माइनस और यहाँ भी क्या है माइनस, माइनस को माइनस से गुणा करते हैं तो क्या आता है प्लस, तो प्लस का तीन सौ सोलह, ये हमारा आंसर हो गया। अब ई पार्ट देखिए क्या है, माइनस पंद्रह गुणा जीरो गुणा माइनस अठारह। अब इनको गुणा करना है तो पहले तो जीरो को किसी भी संख्या से गुणा करते हैं तो हमारे पास आंसर क्या आता है, जीरो ही आता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए माइनस पंद्रह गुणा जीरो गुणा माइनस अठारह और इनके बीच में सिर्फ गुणा का ही निशान है, ठीक है, और ये किससे मल्टीप्लाई हो रहे हैं, जीरो से, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्योंकि जीरो को किसी भी संख्या से गुणा करते हैं तो हमारा आंसर क्या आता है, जीरो आता है, चाहे कितनी भी बड़ी संख्या क्यों ना हो, ठीक है। चाहे ऐसे हो जाए माइनस चार, ठीक है, गुणा तीन गुणा जीरो गुणा माइनस बारह गुणा सोलह गुणा सत्रह, पर और इन किससे गुणा हो रहे हैं, जीरो से, पर ये है कि सबके साथ जो है गुणा का ही निशान होना चाहिए, मतलब इनके बीच में सिर्फ गुणा का ही निशान होना चाहिए, और अगर इनके साथ और जीरो गुणा हो रही है तो इन हमारा आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो जीरो को किसी भी संख्या से गुणा करेंगे, मतलब जितनी भी बड़ी है वो, आंसर क्या आएगा हमारा, जीरो ही आएगा, और बीच में सिर्फ गुणा का ही निशान होना चाहिए, ठीक है।
अब एफ़ पार्ट देखिए, ये है हमारा अब एफ़ पार्ट, माइनस बारह गुणा माइनस ग्यारह गुणा दस, इन्हें सोल्व करना है। तो पहले जो हम इन दोनों को सोल्व कर लेते हैं, फिर जो उसका आंसर आएगा इसको मल्टीप्लाई करके उसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इससे हमें जो है सोल्व करना आसान हो जाता है। तो पहले माइनस बारह और माइनस ग्यारह को जो है एक साथ लिख लेते हैं, इनको एक ब्रैकेट में इनको सोल्व कर लेते हैं, ठीक है। माइनस बारह गुणा माइनस ग्यारह, इसे हम एक ब्रैकेट में लिख लेते हैं, फिर ये गुणा दस, इसे सोल्व कर लीजिए। पहले पहले क्या करेंगे हम इसमें बारह को जो है ग्यारह से गुणा कर लेंगे। तो रफ में एक बार बारह को जो है ग्यारह से गुणा कर लीजिए, एक दूनी दो, एक एकम एक, एक दूनी दो, एक एकम एक, दो, ठीक है। इनको जोड़ देंगे, दो और एक तीन, और ये एक ऐसी एक सौ बत्तीस। तो बारह को ग्यारह से गुणा कर रहे हैं, क्या आ रहा है, एक सौ बत्तीस आ रहा है, ठीक है। अब ये माइनस का है और ये भी माइनस का है, माइनस को माइनस से गुणा करते हैं प्लस, तो माइनस को माइनस को गुणा करा प्लस का एक सौ बत्तीस आ गया, ठीक है। अब ये क्या है, गुणा दस, इसको तो हमने सोल्व कर लिया। अब इसको, अब ये वाला पार्ट रह रहा है तो एक सौ बत्तीस को गुणा करेंगे, अब किससे, दस से गुणा करेंगे। तो पहले एक सौ बत्तीस को एक से गुणा कर लीजिए, एक सौ बत्तीस को एक से गुणा करेंगे क्या आएगा, एक सौ बत्तीस ही आएगा, और फिर ये जीरो लिख लीजिए, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब इसका जी पार्ट सोल्व कर लेते हैं। जी पार्ट में क्या है, नौ गुणा माइनस तीन गुणा माइनस छः, इसमें भी पहले हम जो है इन दोनों को सोल्व कर लेंगे, फिर जो आएगा उसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसा करके हमारे लिए जो सोल्व करना है वो आसान हो जाता है, ठीक है। अब इसको पहले एक ब्रैकेट में लिख लेते हैं हम, नौ गुणा माइनस तीन, ठीक है, फिर ये गुणा माइनस छः। अब पहले नौ को तीन से गुणा कर लीजिए, नौ तीन सत्ताईस, नौ किसका है प्लस का और ये किसका है माइनस का, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस, तो माइनस सत्ताईस, फिर गुणा माइनस छः। अब इसमें भी आप पहले सत्ताईस को जो है छः से गुणा कर लीजिए, छः सत्ते बयालीस, ठीक है, सत्ताईस को छः से गुणा कर लीजिए, छः सत्ते बयालीस, चार, छः दूनी बारह, बारह में चार जोड़ा कितना आया सोलह, तो एक सौ बासठ। अब ये माइनस का और ये माइनस का, माइनस को माइनस से गुणा करते क्या आता है प्लस, तो हमारा आंसर आ गया प्लस का एक सौ बासठ। अब इसका एच पार्ट कर लेते हैं। ये है हमारे पास एच पार्ट, इसमें भी पहले हम इन दोनों को सोल्व कर लेंगे, ठीक है, इनको एक जो आएगा सोल्व करके फिर उसको हम माइनस चार से गुणा कर लेंगे। तो पहले इनको एक ब्रैकेट में लिख लीजिए, माइनस अठारह, ठीक है, गुणा माइनस पाँच, फिर गुणा माइनस चार। तो अठारह को पाँच से गुणा करेंगे पहले, अठारह पंजे कितना हुआ नब्बे, यहाँ भी माइनस का है और यहाँ भी माइनस का, माइनस को हम गुणा कर रहे हैं माइनस से तो क्या आता है प्लस, तो प्लस का नब्बे, फिर गुणा माइनस चार, जिसके साथ कोई निशान नहीं होता वो किस चीज़ का होता है प्लस का ही होता है ना, तो नब्बे को हम माइनस चार से गुणा कर लेंगे। तो पहले आप नौ को कर लीजिए गुणा चार से, नौ चौके कितना हुआ छत्तीस, और फिर ये जीरो लिख लीजिए। अब ये प्लस का है और ये माइनस है, प्लस को माइनस से गुणा करा माइनस तीन सौ साठ आ जाएगा आंसर।
प्लस को माइनस से गुणा करते क्या आता है? माइनस आता है। ठीक है, अब आई पार्ट देखिए क्या है, इसमें भी माइनस वन गुणा माइनस दो गुणा माइनस तीन गुणा चार, इसे सोल्व करना है। तो पहले आप इन दोनों को सोल्व कर लीजिए और इन दोनों को सोल्व कर लीजिए। तो इन दोनों को पहले हम एक ब्रैकेट में लिख लेते हैं, माइनस वन गुणा माइनस दो, ठीक है, फिर ये गुणा का निशान, फिर ब्रैकेट इनको लिख लीजिए, माइनस तीन गुणा चार, ठीक है। अब पहले इसको सोल्व कर लेते हैं हम। एक को पहले दो से गुणा करेंगे, एक दूनी दो, ये किसका है? माइनस का, और ये भी किसका है? माइनस का। माइनस को माइनस से गुणा करते हैं प्लस, तो प्लस का दो, फिर ये गुणा का निशान, फिर अब तीन को चार से गुणा कर लीजिए, तीन चौके बारह। अब ये माइनस का है और ये किसका है? प्लस का, तो माइनस को प्लस से गुणा करेंगे क्या आएगा? माइनस को प्लस से गुणा करते हैं माइनस आता है, तो माइनस बारह। अब ये गुणा है, ये माइनस है, दो निशान इकट्ठे नहीं आ सकते, तो हमने इसको क्या कर दिया? ब्रैकेट में रख दिया, ठीक है। अब बारह को दो से गुणा कीजिए क्या आएगा? बारह दूनी चौबीस, ये किसका है? प्लस का, और ये किसका है? माइनस का। प्लस को माइनस से गुणा करेंगे माइनस, तो माइनस चौबीस, ये हमारा क्या हो गया? आंसर हो गया। तो आज हमने क्या करा, प्रश्नावली 1.3 का फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.